हेलो स्टूडेंट, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है coordinate system and datum पर। GIS में मैपिंग से रेलेवेंट ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि coordinate system ही हमारा ऐसा सिस्टम है जिसको यूज़ करते हुए हम कोई भी मैप डेवलप करते हैं ताकि हम किसी भी पॉइंट की एग्जैक्ट लोकेशन अपने मैप में शो करवा सकें। Coordinate system और इसके डिफरेंट टाइप को डिटेल में डिस्कस करने के पहले हम Datum को देखते हैं कि हमारा Datum क्या होता है। Datum बेसिकली किसी भी coordinate system में रेफरेंस पॉइंट को Datum बोलते हैं। अब रेफरेंस पॉइंट क्या होता है कि जब हमने अपना कोई एरिया मेजर करना हो या कोई डिस्टेंस मेजर करना हो तो एक पॉइंट के रेफरेंस से हम उसको मेजर कर सकते हैं। तो हम जिस पॉइंट को अपना रेफरेंस पॉइंट बनाएंगे वो बेसिकली हमारा Datum होगा। इसको समझाने के लिए आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू अंडरस्टैंडिंग करवाते हैं कि अगर एक पर्सन को एक बिल्डिंग की हाइट पे खड़ा कर दिया जाए और हम कहें कि इसका डिस्टेंस मेजर करना है या इसकी हाइट मेजर करनी है तो वहाँ पर हमारे पास मल्टीपल रेफरेंस पॉइंट हो सकते हैं। एक पॉइंट तो हमारा है कि हम ग्राउंड की सरफेस से उसकी हाइट मेजर कर सकते हैं, तो अगर हम ग्राउंड से उसकी हाइट मेजर करेंगे तो वो वाला हमारा पॉइंट बेसिकली Datum होगा। और अगर हम कहें कि वहाँ पर कुछ मेंशन कर दें कि हमने सी लेवल के हाइट को मेजर करना है तो हमारा जो सी लेवल वाला पॉइंट होगा जहाँ से हम उसकी हाइट मापना स्टार्ट करेंगे वो हमारा Datum होगा। इस तरह हम जो भी रेफरेंस पॉइंट मानते हुए अपनी हाइट को या अपने डिस्टेंस को मेजर करेंगे, इसको आप ये भी कह सकते हैं कि जहाँ पर हमारा एलिवेशन इक्वल टू ज़ीरो होगा वो बेसिकली हमारा पॉइंट Datum कहलाएगा। Datum की अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो प्रॉपर डेफिनेशन है the datum describe the vertical and horizontal reference point of the coordinate system. Datum को फर्दर एक्सप्लेन करने के लिए आपको एक एग्जांपल दिखाई जा रही है जिसमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन और एक वर्टिकल लाइन यूज की गई है। आप इसको ऐसा भी समझ सकते हैं कि हमारे जो लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड होते हैं बेसिकली वो हमारे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यहाँ पे हमारा जो मीन सी लेवल है वो बेसिकली कांस्टेंट आ रहा है, लेकिन हमारी जो अर्थ की सरफेस है जिसको छोटी छोटी लाइन से रिप्रेजेंट किया गया है वो कहीं से कम आ रही है, कहीं पे कांस्टेंट आ रही है, कहीं पर जो है वैल्यू ज्यादा हो रही है। It means कि वो एक कॉन्टिन्यूस वैल्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं हो रही, जबकि हमारा मीन सी लेवल एक कॉन्टिन्यूस वैल्यू के फॉर्म में शो करवाया जा रहा है। तो यहाँ पे हमारी अर्थ का कुछ सरफेस मीन सी लेवल के ऊपर शो हो रही है और कुछ सरफेस मीन सी लेवल के डाउन शो हो रही है। तो it mean कि जो हमारी ऊपर शो हो रही है वो पॉजिटिव वैल्यू में आएगी और जो आपकी डाउन साइड पे आ रही है मीन की लेवल के वो नेगेटिव में आएगी। तो ऐसी कंफ्यूजन में या इस टाइप के एरिया को कवर करने के लिए हमें एक ऐसा कॉमन पॉइंट चाहिए जिससे हम अपने डिस्टेंस को मेजर कर सकें या हाइट को मेजर कर सकें। तो उसके लिए हमारे पास Datum का कॉन्सेप्ट आता है जिसमें हम किसी भी लोकेशन या हाइट को मेजर करने के लिए एक रेफरेंस पॉइंट को यूज करते हुए उसी से उसका डायरेक्ट लोकेशन फाइंड करते हैं। इस पर्पज के लिए कुछ कॉमन यूज होने वाला जो Datum है उनमें हमारे पास नॉर्थ अमेरिकन Datum 1927 या इसको एन ए डी भी बोलते हैं। सेकंड Datum की जो टाइप है वो NAD83 है, एक WGS84 है और ED50 है। ये कुछ कॉमन Datum है जो कि हमारे Coordinate System में यूज़ किए जाते हैं अर्थ की किसी भी लोकेशन या पोजीशन को रिप्रेजेंट करने के लिए। ये जो Datum की डिफरेंट टाइप के बारे में आपको एक्सप्लेन किया गया है, ये बेसिकली हर एक Datum अपने एक रेफरेंस पॉइंट को यूज़ करते हुए या अपने एक रेफरेंस पॉइंट को मानते हुए किसी भी ज्योग्राफिकल एरिया के लोकेशन या पोजीशन को मेजर करने के लिए यूज़ किया जाता है। हमारे मोबाइल डिवाइसेस में जो जीपीएस को यूज़ करते हुए हम किसी भी लोकेशन को मेजर करते हैं, वहाँ पर बेसिकली जो हमारा Datum यूज़ किया जाता है वो बाय डिफ़ॉल्ट WGS84 datum use होता है। तो ये हमारे Datum के बारे में कुछ एक्सप्लेनेशन थी। अगर इसको हम आसान वर्ड में कहना चाहें तो बेसिकली Datum हमारा एक रेफरेंस पॉइंट को कहते हैं, जिस रेफरेंस पॉइंट को यूज़ करते हुए हम किसी भी लोकेशन या पोजीशन को अपनी अर्थ पे रिप्रेजेंट करते हैं। तो Datum के बाद अगर Transformation की बात की जाए तो Transformation का मतलब ये होता है कि अगर हमने एक Coordinate System से किसी दूसरे Coordinate System में अपने मैप को कन्वर्ट करना होगा तो वो बेसिकली हमारा Transformation कहलाता है। और किसी भी Coordinate System से जब हमने किसी और Coordinate System में Transformation करनी हो तो उसके लिए या तो पहले वाले कोऑर्डिनेट को या पहले वाले मैप को रोटेट किया जाएगा या उसकी स्केलिंग चेंज की जाएगी या फिर उसकी projection की जाएगी। इस तरह करते हुए हम एक Coordinate System से दूसरे Coordinate System में कन्वर्जन करते हैं। अब हम बात करते हैं Coordinate System के बारे में। तो Coordinate System बेसिकली किसी भी पोजीशन को या किसी पॉइंट को स्पेस में रिप्रेजेंट करने के लिए जो सेट ऑफ रूल यूज़ किए जाएंगे वो बेसिकली हमारे Coordinate System होता है। Coordinate System की वैसे तो बहुत सी टाइप्स हैं, लेकिन कुछ मेजर टाइप यूज़ होने वाली हमारे GIS में Geographic Coordinate System है, सेकंड नंबर पे Projected Coordinate System है, थर्ड नंबर पे Polar Coordinate System है और फोर्थ नंबर पे Cartesian Coordinate System है, जिनको हम वन बाय वन करके एक एग्जांपल के साथ अंडरस्टैंड करते हैं। सबसे पहली टाइप है Geographic Coordinate System। तो ये एक ऐसा सिस्टम होता है जो किसी भी पोजीशन या लोकेशन को लॉन्गिट्यूड या लैटिट्यूड की मदद से किसी भी सरफेस में उसकी लोकेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसको एक एग्जांपल के थ्रू आपको बताते हैं कि हमारी जो सरफेस है वो बेसिकली एक सर्कल की फॉर्म में या एक एलिप्स की फॉर्म में होती है, जिसको हम ग्लोब भी बोलते हैं। तो उस ग्लोब में जो हमारी वर्टिकल लाइन होंगी वो वर्टिकल लाइन बेसिकली लॉन्गिट्यूड को रिप्रेजेंट करती हैं और जो हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन होंगी वो लैटिट्यूड को रिप्रेजेंट करेंगी। यहाँ पर दो और मेन कॉन्सेप्ट यूज़ किए जाते हैं कि हमारे ग्लोब को अगर वर्टिकली दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया जाए तो वो लाइन जो कि हमारे ग्लोब को ईस्ट और वेस्ट में दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दे, उस लाइन को प्राइम मेरिडियन बोलते हैं। और हमारी हॉरिजॉन्टली ऐसी लाइन जो कि हमारे ग्लोब को दो इक्वल पार्ट में नॉर्थ और साउथ में डिवाइड कर दे उसको इक्वेटर बोलते हैं। और जिस पॉइंट में प्राइम मेरिडियन और इक्वेटर आपस में क्रॉस करते हैं वो वाला जो पॉइंट होगा उसको बेसिकली रेफरेंस पॉइंट बोला जाता है। और रेफरेंस पॉइंट आपको बता चुके हैं कि रेफरेंस पॉइंट हमारा वो पॉइंट होता है जिस पॉइंट के हम किसी भी लोकेशन को मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं, जिसको हमने Datum का नाम दिया था। सेकंड टाइप आती है projected coordinate system. Projected coordinate system एक ऐसा सिस्टम होता है जो कि हमारे थ्री डी मॉडल को या थ्री डी मैप को टू डी में या प्लेन में कन्वर्ट करने के लिए यूज किया जाता है, जिसको Map projection भी बोलते हैं। Projected coordinate system को Map projection वाले वीडियो में डिटेल में डिस्क्राइब किया गया है कि किस तरह हम एक थ्री डी मैप को टू डी में कन्वर्ट करते हैं और हमारे projection की कौन-कौन सी टाइप है जो कि यूज की जाती हैं projection के लिए। थर्ड नंबर पे आता है polar coordinate system. Polar coordinate system एक ऐसा सिस्टम होता है जो कि एक रेफरेंस पॉइंट को यूज करते हुए किसी भी पॉइंट का डिस्टेंस मेजर करने के लिए यूज होता है, जिसमें एक आर वैल्यू यूज होती है जो कि रेडियल डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करेगी और एक हमारे पास थीटा यूज होता है जो कि एंगल को रिप्रेजेंट करेगा। और एंगल का आपको कैसे पता चलेगा, जो हमने अपना रेफरेंस पॉइंट लिया है वहां से लेके जिस पॉइंट तक हमें डिस्टेंस मेजर करना है उसको जब हम मिलाएंगे तो वहां पर जो एंगल बनेगा हमारे एक्स और वाई कोऑर्डिनेट के दरमियान, उस एंगल को बेसिकली थीटा बोलते हैं। तो यहाँ पर हमारा रेफरेंस पॉइंट जो यूज हो रहा है वो बेसिकली जीरो जीरो रेफरेंस पॉइंट को यूज करते हुए हम किसी भी डिस्टेंस को मेजर करने के लिए यूज करते हैं। नंबर फोर पे आता है Cartesian Coordinate System. ये बेसिकली टू डी या प्लेनर coordinate system होता है जो कि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को मेजर करने के लिए जिसको हम एक्स एक्सिस बोलते हैं और वर्टिकल डिस्टेंस को मेजर करने के लिए जिसको वाई एक्सिस बोलते हैं यूज होता है। टू डी फॉर्म में हमने एक अपनी हॉरिजॉन्टल लाइन ले ली, एक हमने वर्टिकल लाइन ले ली, तो जिस पॉइंट में ये दोनों इंटरसेक्ट करेंगे उस पॉइंट को बेसिकली ओरिजिन या रेफरेंस पॉइंट बोला जाता है जिसकी वैल्यू जीरो जीरो होती है। अब यहाँ पर हमारे बेसिकली कोऑर्डिनेट को सिस्टम को चार पार्ट में डिवाइड किया जाता है। हॉरिजॉन्टल लाइन की जो राइट साइड होगी वहां पर बेसिकली पॉजिटिव वैल्यू होती है एक्स एक्सिस पर, और जो एक्स एक्सिस की ही लेफ्ट साइड होगी वहां पर नेगेटिव वैल्यू होती है। इसी तरह हमारे जो वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस अपर साइड पे वाई एक्सिस की पॉजिटिव वैल्यू होगी और डाउन साइड पे वाई एक्सिस की नेगेटिव वैल्यू होंगी। इस तरह हमने किसी भी पॉइंट की अगर डिस्टेंस मेजर करना होगा या लोकेशन मेजर करना होगा वो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की वैल्यू को यूज करते हुए एक पॉइंट बनाते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने Datum को और coordinate system को डिटेल में देखा कि हमारा बेसिकली Datum क्या होता है और coordinate system क्या होता है, जिसमें हमारे Geographic Coordinate System और Projected Coordinate System जो होते हैं वो बेसिकली Datum से ही लिंक कर रहे होते हैं, क्योंकि Datum हमारे ग्लोब में किसी रेफरेंस पॉइंट को बोला जाता है। तो जियोग्राफिक और प्रोजेक्टिव सिस्टम में भी बेसिकली हम उसी ग्लोब को यूज़ करते हुए किसी भी पॉइंट की लोकेशन को या पोजीशन को मेजर कर रहे होते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।